UKPSC physics lecturer exam की प्रिपरेशन करने वाले सभी पार्टिसिपेंट्स को मेरा सादर नमस्कार। मैं नीलेश सनवाल, जैसे कि प्रीवियस जो मैंने यूट्यूब पे अपलोड किए हैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स, उनमें मैंने आपको जो क्वेश्चंस को हम डायरेक्शंस के हेल्प से शो करके सॉल्व कर सकते हैं उनको मैंने बोर्ड पे सॉल्व किया हुआ है। आज मैं यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो डायरेक्ट कंसेप्चुअल हैं और पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं और डायरेक्ट सॉल्व हो सकते हैं। तो आप लोग ऐसे क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कीजिएगा, इनको बहुत ईजी मान के न चलिएगा, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। इसमें क्या कह रहा है देखिएगा, when the current flowing in a circular coil is doubled and the number of turns in it is halved, the magnetic field at the centre will become. <coughs> Means एक वृत्ताकार कुंडली में बहने वाली धारा को दो गुना करने तथा इसमें फेरों की संख्या आधी करने पर इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा। आपको चार, चार ऑप्शन दिए हैं। तो you know जो हमारी सर्कुलर कॉइल होती है उसके सेंटर पे जो Magnetic Field होता है ये हम लोगों को पता है, ये होता है mu naught N I upon two R. इसमें हमसे क्या कह रहा है, करंट को डबल कर दिया गया है और नंबर ऑफ टर्न्स फेरों की संख्या को हाफ कर दिया है। तो नया Magnetic Field बी डैश क्या हो जाएगा, देखिए म्यू नॉट ऐसी रहेगा, एन को हाफ कर दिया एन बाई टू और आई को डबल कर दिया मीन्स टू आई कर दिया अपॉन टू आर, यानी कि रेडियस में कोई भी चेंज नहीं करा है तो आर ऐसे ही रहेगा। सॉल्व करेंगे तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा। तो सॉल्व करने के बाद क्या बच रहा है, ये वही बच रहा है, देखिए mu naught N I upon two R ही बच रहा है। जब आप इसको देख रहे होंगे तो mu naught N I upon two R किया था इनिशियल Magnetic Field, तो बी डैश भी किसके बराबर आया, बी के बराबर, मीन्स Magnetic Field में कोई चेंज नहीं आया, अर्थात इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, सेम वही रहेगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। देखिएगा जो क्वेश्चन नंबर टू है ये क्या है, देखिए ध्यान से क्वेश्चन को स्टडी करिए। A current is flowing in a long straight wire, the magnetic field at a distance ten centimetre from it is zero point zero four tesla, the magnetic field at a distance forty centimetre from it. तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, आपको दिया है एक स्ट्रेट लॉन्ग, एक लंबे सीधे चालक तार में धारा बह रही है, दस सेंटीमीटर की दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का मान जीरो दशमलव जीरो चार है, तो इससे चालीस सेंटीमीटर दूर पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा। देखिए आपको डायरेक्ट ये पता होना चाहिए, जो long straight current carrying conductor मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था, तो उसके कारण क्या होता है, mu naught I upon two pi R होता है। यहाँ से आप क्या देख रहे हैं, बी क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, आर के। मीन्स अगर आर बढ़ेगा तो बी क्या होगा, घटेगा। अब आप क्वेश्चन में देखिए, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए।
उसने कहा Magnetic Field at a distance of 10 centimetre, पहले का आर कितना था 10 सेंटीमीटर, इस पर बी कितना दिया था आपको, अ, 10 सेंटीमीटर के लिए आपको बी दिया है 0.04 टेस्ला दिया है। अब नया आर डैश उसने क्या कर दिया, अ, at the Magnetic Field at a distance of 40 centimetre कह रहा है। तो आप कंपेयर करना सीखिए, पहले आर 10 था, अब मैं अब नई डिस्टेंस 40 सेंटीमीटर, तो पहले का कितना गुना दे दिया है आपको, 4 गुना दे दिया है, पहले का 4 गुना दे दिया ना, अ, डिस्टेंस 4 गुना बढ़ा दी, 4 टाइम्स, तो Magnetic Field क्या होगा, 4 टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा, B inversely proportional to R, यानी कि जो पहले का जो Magnetic Field है 0.04 टेस्ला, इसका क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अगर 4 टाइम्स बढ़ रही है तो Magnetic Field 4 टाइम्स कम हो जाएगा, तो इसको 4 से डिवाइड कर दीजिए डायरेक्ट 0.04 टेस्ला को, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, नया जो बी डैश हो जाएगा, आप समझ रहे होंगे मैंने आपको समझाया, बी अपॉन 4 हो जाएगा, जितने टाइम्स डिस्टेंस बढ़ेगी उतने टाइम्स Magnetic Field घट जाएगा, तो 0.04 डिवाइड बाय 4 अगर आप करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.01 टेस्ला, ये नया Magnetic Field आ गया। तो इसका ऑप्शन कौन सा है इसमें, ए ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, आप इसको भी समझ गए होंगे। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा है, Lorentz force in M K S unit is written as. तो मैंने आपको बहुत अच्छे से ये पढ़ा रखा है अपने लेक्चर में। तो लॉरेंज फोर्स क्या होता है, force on charge particle in electromagnetic field means electric field और Magnetic Field के कॉम्बिनेशन में। इलेक्ट तो कौन सा आंसर इसका सही है, आपको पहले से बताया, option C is correct, F equal to Q E plus Q V cross B होता था, क्यू कॉमन ले लिया तो क्यू ई प्लस क्यू बाहर, अंदर E plus V cross B, direct question है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, An electron moving with velocity v enters in the magnetic field in the same direction as the direction of magnetic field, the force on the electron is. तो मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रॉन पे जो फोर्स लगेगा किसी भी चार्ज पार्टिकल पे Magnetic Field पे फोर्स बताया था Q V B sine theta, जिसमें थीटा एंगल होता है वेलोसिटी और Magnetic Field के बीच में। यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है electron moving with velocity v enters in the magnetic field in the same direction as the direction of magnetic field, means velocity और Magnetic Field में जो एंगल है कितना है, जीरो है। तो F equal to Q V B sine zero जब हम रखेंगे तो F equal to zero हो जाएगा, तो इस पे इलेक्ट्रॉन पे कोई फोर्स नहीं लगेगा, इसलिए इसका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा, no force on the electron. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
फिर से ये क्या कह रहा है, if the velocity of the charge particle is doubled and strength of magnetic field is halved then radius becomes. Means कह रहा है यदि आवेशित कण का वेग दुगना तथा चुंबकीय क्षेत्र का मान आधा हो जाए तो त्रिज्या क्या होगी। तो मैंने आपको बताया था जब कोई चार्ज पार्टिकल किसी मैग्ने-, यूनिफॉर्म Magnetic Field के परपेंडिकुलर मूव करता है तो सर्कुलर पाथ में मूव करता है, और सर्कुलर पाथ की रेडियस हमने बताई थी R equal to M V upon B Q. अब यहाँ पर कह रहा है इसका वेग दुगना यानी कि भी को डबल कर दिया जाए और चुंबकीय क्षेत्र बी का मान क्या कर दिया जाए आधा, इसको बी बाई टू कर देंगे तो आर डैश क्या आएगा, देखिए एम की कोई बात नहीं कर रहा है, भी को डबल यानी कि टू भी कर दिया और बी को क्या कर दिया B upon two of Q, तो ये टू यहाँ से ऊपर चले जाएगा तो यहाँ से आर डैश क्या बनेगा, ये टू ऊपर जाएगा, एक टू ऊपर यहाँ पहले से है, ये टू और टू मिलके क्या हो जाएंगे फोर, बाकी वह क्या बचेगा M V upon B Q बचेगा, और M V upon B Q हमारी क्या है, ये इनिशियल रेडियस है यही, तो आर डैश क्या हो गया फोर टाइम्स ऑफ आर, यानी कि तब उसकी नई त्रिज्या क्या हो जाएगी फोर टाइम्स हो जाएगी। इसका हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए ये कह रहा है a moving electric charge produces, तो only electric field, only magnetic field, both electric and magnetic field, none of these. तो मैंने आपको बताया हुआ था कि जो अगर चार्ज रेस्ट पे होगा वो केवल इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, अगर चार्ज मोशन पे होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो हमेशा प्रोड्यूस करेगा ही करेगा, कोई भी चार्ज अगर कैसी भी कंडीशन पे हो वो इलेक्ट्रिक फील्ड तो प्रोड्यूस करेगा ही करेगा। लेकिन चार्ज अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करे, यानी कि उसमें एसिलरेशन ना हो, मूव कर रहा होगा किससे भी, अगर उसका कांस्टेंट हो, मूव कर रहा है, अगर चार्ज मूव कर रहा है तो वो Magnetic Field को भी जनरेट करेगा। तो मूविंग चार्ज किस किस को क्रिएट करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी और Magnetic Field को, लेकिन ध्यान दीजिएगा उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट। अब मैंने बताया अगर चार्ज एसिलरेटेड हो, मीन्स अगर उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं हो तो यानी कि वो एसिलरेटेड हो, तो उस केस में भी आप ध्यान रखिएगा चार्ज क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ईएम रेडिएशन को क्रिएट करता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर के हिसाब से जो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, moving electric charge produces only electric field ऐसा नहीं होगा, ओनली Magnetic Field ऐसा भी नहीं होगा, इसका आंसर होगा both electric and magnetic field. Okay, यहाँ पे शायद मैंने अपनी स्क्रीन को पॉज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन शायद अगर मैंने पहले बता भी दिया हो इसको, कोई बात नहीं, दोबारा हो जाएगा। क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, circular coil of radius R carries an electric current. Okay, रेडियस कैपिटल आर दिया है, the magnetic field due to due to the coil at a point on the axis of the coil located at a distance r from the centre of the coil such that r very very greater than r varies. तो क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, एक सर्कुलर कॉइल की रेडियस कैपिटल आर दी है और वो कह रहा है सेंटर से जो एक पॉइंट की डिस्टेंस है वो क्या है, आर है। तो इसलिए इस समय अगर आर बहुत ग्रेटर देन हो आर से तो Magnetic Field कैसे वेरी करेगा। तो देखिए मैंने आपको जब बताया था, यहाँ पर देखिएगा जो सर्कुलर कॉइल हम लेते थे तो हम इसकी अगर ए रेडियस लेते थे, रेडियस ए लेते थे और पॉइंट की डिस्टेंस एक्स लेते थे तो फॉर्मूला क्या आता था, mu naught N I A square upon आता था two x square plus A square की पावर थ्री बाई टू। ये हमारे पास आता था किसी एक्सियल पॉइंट पर Magnetic Field. लेकिन इस बार हमसे क्या कह दिया है, रेडियस ए नहीं कहा, रेडियस कैपिटल आर कह दिया है और ये पॉइंट की डिस्टेंस एक्स कह दिया है। तो तब हम इस फॉर्मूले को कैसे लिखेंगे, देखिएगा आप, अगर मान लीजिए रेडियस हमारे पास क्या है, कैपिटल आर है और ये पॉइंट की डिस्टेंस आर है, तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, mu naught N I A square होता था ना रेडियस, तो एन आई आर स्क्वायर हो जाएगा अपॉन क्या होता था टू एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह पर क्या आ गया आर, तो two R square plus A square, x square plus A square की पावर थ्री बाई टू लिखते थे। तो एक्स की जगह पर तो आर आ गया और ए की जगह पर क्या है ये रेडियस, तो R square plus R square की पावर थ्री बाई टू ऐसे लिखेंगे। अब कह रहा है मान लीजिए ये जो पॉइंट है बहुत दूर है, यानी कि कंडीशन कह रहा है R very very greater than R, यानी कि ये आर इस आर के कंपेरिजन में क्या है बहुत बड़ा है, या कैपिटल आर जो रेडियस का है, ये रेडियस का है इस पॉइंट के कंपैरिजन बहुत छोटी है, यानी कि पॉइंट बहुत दूर है, फार अवे है। फार अवे होगा तो हम ये रेडियस को क्या कर सकते हैं, स्मॉल are के टर्म में नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो आप समझ लीजिए कि ये टर्म है ही नहीं, तो क्या बचेगा, स्मॉल आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, ये टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचा नीचे डिनोमिनेटर में टू तो ऐसे रहा, आर की पावर क्यूब बचा। तो आपने देखा कि Magnetic Field कैसे हो रहा है, वन अपॉन आर क्यूब पे डिपेंड करता है, जब क्या हो एक्सिस से यानी सर्कुलर कॉइल के सेंटर से जो एक्सियल पॉइंट हो बहुत दूर हो। तो इसका जो हमारे यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ये कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वन अपॉन आर क्यूब। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्या कह रहा है आप लोग देख पा रहे होंगे, व्हेन ए लॉन्ग वायर, ये देखिए क्या कह रहा है, when a long wire carrying a steady current is bent into a, uh, circular coil of one turn, the magnetic induction at its center is B। ठीक है, यानी कि जब कोई एक लॉन्ग वायर जिसमें करंट आई फ्लो हो रहा है उसको बेंड किया जाता है into circular coil of one turn. अगर एक टर्न वाले सर्कुलर कॉइल में तो उसके सेंटर पे जो Magnetic Field है सपोज एन है, ठीक है। फिर कहता है when the same wire carrying the same current is bent to form a circular coil of N turns, अगर मान ले एन टर्न्स में बेंड कर दिया जाए ऑफ स्मॉलर रेडियस, उसी वायर के अब एन टर्न बना दिए तो magnetic induction at the centre क्या होगा। तो देखिए क्या कह रहा था, कुछ ऐसा कह रहा था, अगर कोई वायर है जिसमें करंट जा रही थी, वायर को मैंने बेंड कर दिया एक टर्न के सर्कुलर कॉइल में, तो इसके सेंटर पे मान लीजिए Magnetic Field क्या है, बी है। अब इसी वायर को, एक बड़ा सा वायर था मान लीजिए, पहले ऐसा समझिए आप कि वायर था, बहुत बड़ी वायर थी, मैंने इसको इतना बड़ा टर्न करा, एक टर्न था तो Magnetic Field बी थी। अब इसी वायर का लेंथ वायर की सेम रहेगी, इसी वायर की मैंने एन टर्न्स बना दी, मीन्स ऐसे ऐसे सर्कुलर कॉइल लपेट दी, ये ऐसे ना बहुत सारे एन टर्न्स हो गए, तो रेडियस क्या होगी, छोटी हो जाएगी। जब आप एक आपको मान लीजिए दस सेंटीमीटर का वायर दे दिया जाए, उसके आपसे एक बार कहा जाए कि उससे एक टर्न बनाओ और एक बार कहा जाए उससे चार टर्न बनाओ, जब आप एक ही टर्न बनाएँगे तो रेडियस ज़्यादा होगी, चार टर्न उसके कम अगर लगाएँगे तो रेडियस क्या हो जाएगी, छोटे छोटे कॉइल बनाओगे आप, रेडियस घटेगी। तो अगर एन टर्न्स हो जाएँ तो तब कितना Magnetic Field होगा कह रहे हैं। तो आप ये समझिए, सबसे पहले सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे, अब आप देखिएगा सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे जो Magnetic Field होता है वो Magnetic Field कितना होता है, समझिएगा मेरी बात को, mu naught N I upon R हो, टू आर होता है। तो आर को हम कैसे लिखेंगे, जब उसमें किसी भी सर्कुलर कॉइल की लेंथ के लिए एक फॉर्मूला लिख सकता हूँ, जरा समझना, उसकी जो वायर की लेंथ होगी वो होगी N into two pi R, यही तो होगी हमेशा, हमेशा यही फिक्स होगा। देखिए ये सर्कुलर कॉइल है, इसकी टोटल लेंथ कितनी होगी, टू पाई आर. अगर एक टर्न है तो one into two pi R, अब ज़्यादा टर्न है तो रेडियस चेंज होगा, तो इनिशियल कंडीशन तो ये रहेगी। अगर N equal to one turn है कहा उसने स्टार्टिंग में, तो L equal to one into two pi R कर दूँगा मैं, one into two pi R, तो आर क्या आ जाएगा यहाँ से, आर आ जाएगा मेरा एल अपॉन टू पाई। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, देखिए आर की जगह पर एल अपॉन टू पाई लिखता हूँ, आर की जगह पर जब आप एल अपॉन टू पाई लिखेंगे तो बी कितना आ जाएगा, mu naught N I upon two. इस आर की जगह पर आप क्या लिखेंगे, एल अपॉन टू पाई, जो ये आर है एल अपॉन टू पाई लिखेंगे तो एल तो ऐसे ही रहेगा, इंटू टू पाई को आप ऊपर भेज दीजिए, ये इंटू टू पाई, ये मेरा इनिशियल Magnetic Field रहा। यानी कि इसमें भी देखिए आप टू से ये टू भी कट गया मेरा, तो म्यू नॉट, अ, मेरे पास कितना रहा, नंबर ऑफ टर्न्स भी इसमें वन था, नंबर ऑफ टर्न्स सॉरी हाँ ये तो एन था, तो इसमें हमारे पास रहा क्या, मैंने केवल एल को चेंज करा तो mu naught pi N I upon L आया। तो इसको मैं थोड़ा सा दोबारा लिखता हूँ कि अब Magnetic Field कितना आया, आप समझिएगा। जो Magnetic Field आ रहा है मेरा mu naught, mu naught N pi I upon L, ठीक है। तो मेरा जो Magnetic Field आया जब उसमें एक टर्न था तो वो कितना आया, mu naught N pi I upon L आया, ठीक है। अब देखिए जब उसमें मान लीजिए अब एन टर्न्स हैं, तो एन टर्न्स हैं तो उसकी नई लंबाई एल डैश हो जाएगी। नई लंबाई को क्या लिखेंगे, N into two pi, radius भी अब आर नहीं रहेगी, आर डैश हो जाएगी, होगी नहीं होगी? अच्छा सॉरी, लंबाई नई नहीं रहेगी, लंबाई तो वही है, वही वायर है, तो एन इंटू रेडियस चेंज होगी, क्यों तो नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाओगे तो रेडियस घटेगी, टू पाई आर डैश। तो यहाँ से आर डैश क्या आ जाएगा इस बार, आर डैश आ जाएगा L upon two N pi. अब हम इसमें क्या रखेंगे, L upon two N pi रखेंगे। ये एन को मुझे यहाँ पर कैपिटल कर देता हूँ, ये वाले एन को भी मैं कैपिटल कर रहा हूँ, ठीक है। वहाँ पहले वाले में एन वन था, इस बार एन टर्न्स हैं तो L upon two N pi. ये आर डैश की वैल्यू अब हम, अब जो एल आ जाएगा यहाँ से, अब जो नया वाला जो Magnetic Field होता है सेंटर पे कितना होता है, mu naught N I upon two R होता है। अब टू आर डैश होगा नए वाले के लिए, ठीक है। तो आर डैश की जगह पर आप क्या रखेंगे, ये वाली वैल्यू रखेंगे L upon two N pi. समझिए जरा सा, L upon two N pi रखेंगे तो क्या आ जाएगा, इसी आर डैश की जगह पर मैं L upon two N pi रख दे रहा हूँ। तो देखिए इसकी जगह पर मैंने L upon two N pi रखा, ये एन कैपिटल, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये आप शुरू से देखेंगे ये टू से टू तो कट जा रहा है, ये एन पाई ऊपर जाएगा, एन पाई ऊपर जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, देखिए मेरे पास स्पेस कम हो रहा है, आप समझने की कोशिश करिएगा। B dash equal to mu naught तो ऐसे ही रहा, एन एक एन यहाँ ऑलरेडी है, एक एन से इंटू होगा तो एन स्क्वायर पाई आई, ये पाई भी ऊपर जाएगा, पाई आई अपॉन एल। ये मेरा बी डैश आया, देखिए ये वैल्यू मेरी बी डैश आई, आप समझने की कोशिश करिए। ये मेरा बी आया था, तो बी डैश और बी में कितना अंतर है, अगर मैं एन स्क्वायर को आगे लगा दूं तो क्या बचेगा, mu naught pi I upon L. ये वाले में ध्यान रखिएगा, ये वाले में मेरा एन वन था, सॉरी इसमें मेरा एन वन ले लिया था ना, वन टर्न था, तो उस वाले में क्या आएगा, mu naught pi I upon L आएगा।
पहले वाली कंडीशन में देखिएगा एन वन टर्न का है उसने mu naught pi I upon L आएगा। इस वाले में क्या है, mu naught N square pi I upon L, N square को आगे रख लीजिए, पीछे क्या बचेगा, इसमें ध्यान दीजिएगा mu naught pi I upon L, तो mu naught pi I upon L को मैं क्या लिख सकता हूँ, बी लिख सकता हूँ। तो इसलिए बी डैश इक्वल टू क्या आ जाएगा, N square times of B. यहाँ से आपने देखा होगा जो मेरे पास आ जा रहा है B dash equal to N square times of B आ गया। यानी कि आप इसको डायरेक्ट याद भी रख सकते हैं। कैसे समझने की कोशिश कीजिएगा, आप वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा प्लीज़, वहाँ पर मैंने कैसे समझाने की कोशिश की है। बस हमने कुछ नहीं कहा, लेंथ को किसके, जो आर था ना रेडियस नीचे, आर को मैंने लेंथ के टर्म में लिखना कोशिश करा, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, अगर कोई सर्कुलर वायर हो, अगर उसमें पहले एक टर्न हो, एक ही लेंथ का वायर हो, एक ही वायर हो, उसमें एक टर्न हो और उसके सेंटर पे Magnetic Field बी है, अगर उसी वायर के एन टर्न्स कर दिए जाएं, उसी वायर के एन टर्न्स कर दिए जाएं, तब सेंटर में Magnetic Field कितना हो जाता है, याद रखिएगा सेंटर में Magnetic Field N square times of B हो जाता है। जैसे क्वेश्चन आ जाएगा, एक, अ, सर्कुलर कॉइल, एक, अ, वायर है जिसकी लेंथ टेन सेंटीमीटर है और उसका अगर एक ही टर्न है तो उसके सेंटर पे Magnetic Field मान लीजिए बी है। अगर अब उस वायर के दो टर्न बना दिए जाएं, उसी वायर के दस सेंटीमीटर वायर के दो टर्न बना दिए जाएं, तो सेंटर पे नया Magnetic Field कितना हो जाएगा, जितने नंबर ऑफ टर्न्स आप बढ़ा रहे हो, नंबर ऑफ टर्न्स को आपने दोगुना कर दिया तो Magnetic Field कितना हो जाएगा, एन स्क्वायर, दो का square four, four times of B हो जाएगा। आप डायरेक्ट याद रख लीजिए इस फॉर्मूले को। ऐसी अगर आपसे कहा जाए, अगर एक सर्कुलर वायर है उसमें एक टर्न है, ठीक है, करंट आई जा रहा है सपोज, एक टर्न है, तो अगर Magnetic Field क्या है, बी है सेंटर पे, अगर हम उसी वायर के तीन टर्न बना दें तो सेंटर पे Magnetic Field कितना हो जाएगा, तो साहब सेंटर पे Magnetic Field हो जाएगा, जितने टाइम्स आप बढ़ा रहे हो उसका, अगर आप एन टाइम्स बढ़ा रहे हो तो एन स्क्वायर टाइम्स बढ़ जाता है Magnetic Field, थ्री टाइम्स बढ़ा रहे हो तो थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन टाइम्स Magnetic Field हो जाएगा। अगर आप फोर टर्न करेंगे तो Magnetic Field कितना हो जाएगा, सिक्सटीन, फोर के स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। कैसे मैंने सॉल्व करा आप उसको भी देखिएगा और इसको भी देखिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम आगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको ये क्वेश्चन दिखाता हूँ, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कह रहा है a wire of certain length is bent to form a circular coil of single turn. देखो एक सिंगल टर्न बनाया, if the same wire is bent into a coil of smaller radius, क्यों तो स्मॉलर रेडियस होगी अगर उसी वायर को हम बेंड करेंगे, so as to have two turns, अब उसके दो टर्न बना दिए, then magnetic field produced at the centre by the same value of current कितना हो जाएगा, अगर डबल कर दिए तो मैंने अभी बताया एन स्क्वायर टाइम्स, एन करते हैं तो एन स्क्वायर टाइम्स, डबल करोगे तो डबल का स्क्वायर फोर टाइम्स हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा इसका four times its value in first case. अगर ऐसे थ्री टर्न्स कर दिए होते तो नाइन टाइम्स हो जाता, ठीक है।
अब देखिए, अब हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, ध्यान से देखिए। A straight section P Q of a circuit lies along the x axis from x equal to minus a by two to x equal to a by two and carries a steady current I. The magnetic field due to the section PQ at a point x equal to plus a, तो प्लस ए पर कितना Magnetic Field होगा। ये कह रहा है स्ट्रेट सेक्शन PQ है किसी सर्किट का और वो लाई करता है कहाँ से, x equal to minus A by two से प्लस ए बाई टू। तो आप ऐसे बना लीजिए, मान लीजिए ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है ऐसे, इसको जीरो मान लीजिए ओरिजिन, यहाँ x equal to A by two मान लीजिए सपोज एक डिस्टेंस, यहाँ पे मान लीजिए माइनस ए बाई टू और ये ए बाई टू, यहाँ पे कोई सर्किट का कोई सेगमेंट है मान लीजिए ये कुछ ऐसे, और उसमें कह रहा है and carries a steady current, आपसे स्टडी करंट है, इसमें डायरेक्शन आपको नहीं दी, तो आप चाहे करंट इधर को मान लो, लेफ्ट को मान लो या राइट को, मैंने राइट मान ली, कहीं भी आप करंट मान सकते हैं। तो x equal to A by two था। आपसे कह रहा है magnetic field due to the section P Q at a point x equal to plus A, तो प्लस ए कहाँ होगा, राइट साइड में होगा, इधर की ओर। तो देखिए अगर ये पॉइंट ए बाई टू है तो ये कहीं पॉइंट ए यहाँ पर आपसे Magnetic Field पूछ रहे हैं। तो देखिए कौन सा है, वायर है, ये पॉइंट पी है मान लीजिए वायर, ये पॉइंट पी कहाँ है, वायर के अलोंग ही तो है। मैंने आपको बायो सावर्ट में बताया था किसी भी स्ट्रेट वायर के अलोंग चाहे यहाँ कहें चाहे यहाँ कहें Magnetic Field बी कितना होता है, जीरो होता है, वो किसी भी प्रोपोर्शनल ही नहीं करेगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चाहे x equal to plus A पे बोले या x equal to minus A पर इधर बोले लेफ्ट, या x equal to two A three A कहीं भी बोले तो कितना Magnetic Field हो जाएगा, जीरो Magnetic Field हो जाएगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट। ओके, अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या कह रहा है, circular loop of a wire and a long straight wire carries current I C and I E respectively as shown in figure. तो जैसा आप फिगर में देख रहे होंगे एक सर्कुलर लूप दिया है, उसमें एंटी क्लॉकवाइज करंट जा रहा है आई सी, उसकी रेडियस are है, और नीचे एक वायर दिखा रखा है उस पर करंट आई ई है। फिर कहता है assuming that these are placed in the same plane, means जैसे पेपर है इस पेपर के प्लेन पर ही दोनों रखे गए हैं। The magnetic field will be zero at the centre O of the loop when separation H. देखिए ये सेंटर ओ पर Magnetic Field जीरो होगा कह रहा है, लेकिन कब, जब ये वायर से वो पॉइंट, अ, सेंटर तक की डिस्टेंस, मान लीजिए यहाँ तक की डिस्टेंस है एच, ठीक सेंटर के करस्पॉन्डिंग मान लेते हैं, कितना, कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर इसके सेंटर पर, लूप के सेंटर पे दो चीज़ें हमारी Magnetic Field को जनरेट करेंगी। अगर लूप के द्वारा अगर आप देखते हो तो लूप पे करंट आईसी जा रहा है, तो लूप के कारण कितना होगा, लूप अगर, अगर मैं बोलूँ लूप, तो लूप के कारण आपका Magnetic Field हो जाएगा mu naught I C आई के नीचे सी लिखा मैंने, अपॉन टू आर हो जाएगा लूप के कारण। और कहाँ की ओर होगा, इसकी डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंने आपको बताया एंटी क्लॉकवाइज करंट घूम रहा है ना, तो आप उसके डायरेक्शन में अपने दाएँ हाथ की चार अंगुलियों को मोड़िए। आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर देखे तो अंगूठा कहाँ की ओर आएगा, अगर हम करंट की डायरेक्शन में दाएँ हाथ की चार अंगुलियों को कर्ल करें तो अंगूठा ऊपर की ओर आएगा, तो यानी कि आउटवर्ड ये Magnetic Field आ रहा है, इसलिए मैंने डॉट से दिखा दिया। अब ये वायर है, ये वाला पोर्शन वायर जिसमें आई ई करंट जा रहा है, वायर के कारण यहाँ पे कितना Magnetic Field होगा सेंटर पे, तो कितने डिस्टेंस पर है, एच डिस्टेंस पर है। तो बी वायर हमें पता है स्ट्रेट वायर से आर डिस्टेंस पर हमने Magnetic Field पढ़ा था mu naught I upon two pi R, यहाँ आई ई है अपॉन क्या है, डिस्टेंस टू पाई आर की जगह पर हो जाएगा हमारा एच हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक शायद आप समझ गए। अब वो क्या कह रहा है, अब वायर के कारण Magnetic Field की डायरेक्शन देखिए जरा। वायर में जहाँ करंट जा रहा है उसकी डायरेक्शन में थंब रखिए, मैक्सवेल के दाएँ हाथ का नियम लगाइए। करंट की डायरेक्शन में अगर मैंने थंब रखा, पॉइंट ऊपर की ओर है, यहाँ सेंटर पर देखना है, तो करंट की डायरेक्शन में थंब रखा, वायर में इधर की ओर थंब रखा, ऊपर की ओर अपने हाथ की चार अंगुलियों को रखेंगे ऐसे, वहाँ से कर्ल कर देंगे 90 पर। 90 पे कर्ल करेंगे तो Magnetic Field नीचे की ओर जा रहा है, कॉपी के प्लेन के नीचे। आपको मैंने सिखा रखा है ऐसे लगाना, आप अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे तो उनको देखिए। Magnetic Field नीचे की ओर जा रहा है मीन्स क्रॉस। तो अब ये Magnetic Field जीरो कब होगा भैया, अपोजिट तो हैं दोनों Magnetic Field, जीरो कब होगा, जब ये दोनों ही मैग्नीट्यूड आपस में क्या हो जाए, सेम हो जाए, means mu naught I C upon two par two R किसके बराबर हो जाए, mu naught I E upon two pi H के बराबर हो जाए। तो हम इन दोनों को अभी क्या करेंगे, इक्वल लिखेंगे, तो वहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब देखना मैं इसको हटा करके मैं क्या लिखूंगा, mu naught I C upon two R को इक्वल टू लिख दूंगा mu naught I upon two pi H. तो देखिए हमारे पास क्या था, हमारे पास ये था, देखिए मेरे पास बना था mu naught I C I C upon two R equal to था mu naught I C upon two pi H. Solve कर लेते हैं, एच निकाल लेते हैं। देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, म्यू नॉट से म्यू नॉट कैंसिल हो गया, एच को ये आई सी है यहाँ पर, एच को ऊपर भेजिए उधर, तो एच बराबर क्या आ जाएगा, अ, ये आई ई है, ठीक है, इधर आई है, तो एच बराबर ये जो आर है ये आई ई के साथ इंटू हो जाएगा, I E into R, R वहाँ कैपिटल है तो हम भी कैपिटल आर दिख दें, तो ऑप्शन में देखिए कैपिटल आर हमको दिख रहा है, I into R upon H ऊपर गया तो आई सी, ये आई सी नीचे आ जाएगा, तो आई सी इंटू पाई आ जाएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन, एच की वैल्यू ये आ गई हमारी सिंपल से, तो कौन सा ऑप्शन सही है आप समझ गए होंगे। मैंने दोनों वैल्यू का मैग्नीट्यूड सेम करा, I E R upon I C into pi, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अब हम तो आपने देखा फर्स्ट ऑप्शन हमारा इसमें क्या था, करेक्ट था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को कर, ओके, तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the magnetic field D B due to a small current element D L at a distance R and element carrying current I. देखिए बायो सेवर्ट लॉ का करेक्ट फॉर्म पूछ लिया गया है यहाँ पर, कौन सा सही है, तो मैंने आपको बता रखा है, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं कभी। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, D B equal to mu naught upon four pi I D L cross vector R upon R cube. ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये कह रहा है a coil A has radius A and the current flowing in it is I. Okay, another coil B has radius two A and if two I is the current flowing through it then the magnetic field at the centre of the circular coils are in the ratio. तो बहुत सिंपल सी बात कह रहा है, पहले वाली कॉइल का, अ, करंट उसमें आई जा रहा है और उसमें रेडियस कितना है ए, तो उसके सेंटर पे Magnetic Field कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ टर्न्स की बात नहीं करिए तो हम सीधे लिखते हैं mu naught I upon two A. दूसरे वाले बी डैश के केस में क्या कह रहा है, करंट टू आई कर दिया गया है और रेडियस भी टू ए कर दिया गया है, तो म्यू नॉट आई डैश जो हो जाएगा ये कितना होगा टू आई, और रेडियस जो ए है वो रेडियस ए को कितना कर दिया टू ए कर दिया। तो आप देखिए क्या हुआ, ये टू से ये टू तो कट ही गया, ये भी तो mu naught I upon two A ही तो आया, आप देख रहे होंगे। तो यहाँ से आप देखिए mu naught I upon two A आया, ये भी mu naught I upon two A, तो चाहे आप बी अपॉन बी डैश देखो तो कितना आएगा वन रेशियो वन, या बी डैश अपॉन बी देखते हो वो भी कितना आएगा वन रेशियो वन। तो इसका डायरेक्ट सही ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन वन रेशियो वन। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन को कैसे पूछ रहा है घुमा के, Magnetic Field at the centre of a current carrying circular loop having one ampere current कह रहा है and number of turns one will be, number of turns भी वन कह रहा है, रेडियस ऑफ द लूप भी वन मीटर कह रहा है। तो Magnetic Field at the centre of the loop का आपको क्या फॉर्मूला पता है, सेंटर ऑफ द लूप पर होता है mu naught N I upon two R. इसने आपसे कह दिया करंट वन एम्पियर है, means B equal to mu naught तो ऐसे ही रहा, करंट भी वन है, नंबर ऑफ टर्न्स एन भी वन है और रेडियस आर भी वन है, एन भी वन हो जाए, ये आई भी वन हो जाए और आर भी वन हो जाए, तो क्या बच बनेगा हमारे पास Magnetic Field mu naught upon two बचेगा, क्यों तो एन भी वन कह दिया वन इंटू वन, नीचे आर भी वन कह दिया तो क्या हो जाएगा म्यू नॉट अपॉन टू। कभी कभी ऐसे सिंपल क्वेश्चन भी डायरेक्ट हमसे पूछ लिए जाते हैं लेक्चरर एग्जाम में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी जो मैंने बोर्ड में कराए हैं क्वेश्चन उसमें भी मैं आपको करा चुका हूँ। देखिए the magnetic field intensity produced at O Due to current carrying wire shown in figure कह रहे हैं, ठीक है। तो इसमें देखिएगा ये जो वायर का ये वाला पोर्शन है, मैं आपको प्रीवियस अपने लेक्चर्स में करा चुका हूँ, ये ये वाले पोर्शन के लिए जो पॉइंट ओ है ये वायर के अलोंग ही है, तो ये वाले पोर्शन के कारण कितना हो जाएगा Magnetic Field, जीरो। ऐसी वायर के इस पोर्शन के कारण देखिए पॉइंट ओ क्या है, इसके भी कहीं ना कहीं इधर है, लेफ्ट साइड में है, इनके अलोंग द एक्सिस ही है, ये वाले स्ट्रेट वायर के कारण भी क्या हो जाएगा, जीरो। अब हमारे पास क्या बचता है, हमारे पास केवल सर्कुलर आर्क बचता है। ये ये सर्कुलर आर्क को कि अब मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताऊं, वैसे तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था जो मैंने यहाँ शायद लिखा भी था, mu naught upon four pi I theta upon R, लेकिन हम इससे नहीं जा रहे हैं, इसको हटा दीजिए, इसको देखने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। Mu naught upon four pi I theta upon R से भी जाने की जरूरत नहीं है। अगर ये मान लीजिए ये डायग्राम में अगर ये पूरा सर्कुलर कॉइल होता, पूरा सर्कुलर कॉइल होता तो कितना बनता, mu naught I upon two R बनता। लेकिन आप इसको देखिए ना, सेमी सर्कल है ये, ये आधा सर्कुलर कॉइल है, तो पूरे सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे होता है mu naught I upon two R. आधा सर्कुलर कॉइल है तो mu naught I upon two R का भी आधा कर लीजिए, तो क्या हो जाएगा one upon two of mu naught I upon two R, तो कितना हो जाएगा mu naught I upon four R हो जाएगा। अब यहाँ पर इसकी डायरेक्शन नहीं पूछी है, तो आप देखेंगे अगर इसमें, अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे तो करंट कैसे जा रहा है, ये अगर आप करंट की डायरेक्शन में अपने दाएँ हाथ की चार अंगुलियों को मोड़ेंगे तो करंट क्लॉकवाइज दिख रहा है। अगर ये पूरा सर्कुलर कॉइल होता तो करंट की डायरेक्शन में अपने दाएँ हाथ की चारों उंगलियों को मोड़ दीजिए, अंगूठा कहाँ की ओर जा रहा है, नीचे की ओर, into the plane of paper, तो इनवर्ड होता है। आप समझ गए होंगे, ठीक है। या Maxwell right hand thumb rule से भी आप देख सकते हैं, करंट की डायरेक्शन में थंब रख दीजिए, बाकी चार अंगुलियों को पॉइंट ओ की ओर रखिए, वहाँ से 90 मोड़ दीजिए, तब भी इनवर्ड होगा। फिलहाल इस क्वेश्चन में डायरेक्शन नहीं पूछी है। अब ऐसे नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाइए, देखिए क्या कह रहे हैं, a current carrying conductor is bent into a quarter of a circle of radius R as shown, the magnetic field at the centre हमसे पूछ रहा है। तो देखिए पूरे ये यहाँ पे फिगर में आप देख रहे हैं, ये क्वार्टर ऑफ द सर्कल बनाया ना डायग्राम में, क्वार्टर ऑफ द सर्कल बना रखा है, देखिए ये लगभग जो रेड से दिखा रखा है। पूरे सर्कुलर कॉइल के कारण कितना होता है, सीधी बात पूरे सर्कुलर कॉइल होती तो mu naught I upon two R होता। क्वार्टर ऑफ सर्कल मतलब वन बाई फोर है सर्कुलर कॉइल का, तो Magnetic Field भी कितना हो जाएगा one by four of mu naught I upon two R, तो कितना हो जाएगा mu naught I upon eight R हो जाएगा। अब mu naught I upon eight R के दो ऑप्शन हैं। अब आपको डायरेक्शन देखना पड़ेगा। देखिए इसमें डायरेक्शन देखिए, करंट की डायरेक्शन में अपने हाथ दाएँ हाथ की चार उंगलियों को मुड़ाएँगे तो करंट कैसे है, क्लॉकवाइज दिख रहा है, तो दाएँ हाथ की चार उंगली तो अंगूठा कहाँ की ओर जाएगा, वर्टिकली डाउनवर्ड जाएगा into the plane of the paper, तो कहाँ डायरेक्शन हो जाएगी, इनवर्ड। अगर आपको डायरेक्शन का अगर निकालना नहीं आ रहा है तो आप मेरे प्रीवियस लेक्चर्स को देख लीजिएगा, आपने देखे भी होंगे, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा इसको हम सॉल्व करेंगे। ये क्या कह रहे हैं, the Magnetic Field due to a current carrying circular loop of radius 3 centimetre at a point on the axis at a distance of 4 centimetre from the centre is 54 microtesla, what will be its value at the centre of the loop. Means हमसे कह रहे हैं कोई सर्कुलर कॉइल है जिसकी रेडियस 3 सेंटीमीटर है और उसके सेंटर से 4 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे किसी एक्सियल पॉइंट पे जो Magnetic Field है वो 54 माइक्रोटेस्ला है, तो सेंटर पे कितना होगा। तो मैंने आपको अपने प्रीवियस लेक्चर में एक ट्रिक बताई थी, शॉर्ट ट्रिक। मैंने आपको क्या बताया था, बी एट एक्सिस, एक्सिस में किसी भी पॉइंट पर, एक्सिस पॉइंट मीन्स कोई भी पॉइंट पर जो Magnetic Field होता है बी सेंटर का अपॉन इसका होता है 1 plus x square upon A square की power three by two. Previous lecture आप मेरे देखिएगा, ठीक है। एक्स क्या होता था, सेंटर से उस पॉइंट की डिस्टेंस होती थी एक्सियल पॉइंट की, और ए रेडियस होता था, ठीक है। अब यहाँ हमको क्या दे रखा है, देखो एक्सिस का Magnetic Field दे रखा है कितना, 54 माइक्रोटेस्ला इक्वल टू सेंटर का मुझे निकालना है अपॉन 1 प्लस एक्सियल वाले की डिस्टेंस कितनी दे रखी है 4 सेंटीमीटर और रेडियस कितनी दे रखी है 3 सेंटीमीटर। तो मीटर में बदलने की ज़रूरत नहीं है, मैं क्यों तो दोनों सेम में ही है ना। अगर आप सेंटीमीटर से मीटर में करेंगे, अगर एक सेंटीमीटर में दूसरे मीटर में होता मैं चेंज करता, दोनों सेम में है तो 1 प्लस एक्स की ऊपर 4 का स्क्वायर अपॉन ए कितना है रेडियस 3 का स्क्वायर की होल पावर कितना हो जाएगा मेरा थ्री अपॉन टू हो जाएगा। यहाँ से बी सेंटर निकालूंगा, जब 4 का स्क्वायर और थ्री, थ्री का स्क्वायर इसको करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा 1 प्लस सिक्सटीन अपॉन नाइन आएगा। यहाँ पर 4 का स्क्वायर 16 और नीचे 9 आएगा। तो अगली लाइन क्या बनेगी 54 इक्वल टू बी सी अपॉन ये सिक्सटीन अपॉन नाइन यहाँ आएगा, फिर 1 के साथ ऐड करेंगे तो 9 आप एलसीएम ले लेंगे, तो 9 प्लस 16 ऊपर कितना बचेगा twenty five upon nine, twenty five upon nine की पावर थ्री बाई टू। तो इसको याद करिएगा, अभी मैं नेक्स्ट स्क्रीन बढ़ाऊंगा। 54 equal to B C upon twenty five upon nine की पावर कितना बना थ्री बाई टू। तो अब ये सॉल्व करके कितना होगा, देखिए ये ट्वेंटी फाइव बाई नाइन को मैं अपॉन फाइव अपॉन थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा। ट्वेंटी फाइव अपॉन नाइन को फाइव अपॉन थ्री का होल स्क्वायर लिखूंगा, की पावर बाहर थ्री बाई टू भी आएगा और स्क्वायर वाले से ये 2 कट जाएगा, तो क्या बचेगा फाइव अपॉन थ्री का क्यूब बचेगा, यानी कि 54 equal to B C upon five upon three का क्यूब। तो मैंने क्या बोला, मेरा क्या बचा 54 equal to B C upon five upon three का क्यूब बचा। तो बी सी बराबर कितना हो जाएगा, ये फाइव अपॉन थ्री का क्यूब वहाँ फिफ्टी फोर के साथ इंटू होगा, तो बी सी बराबर फिफ्टी फोर तो ये रहा, इंटू फाइव अपॉन थ्री का क्यूब, फाइव का क्यूब कितना वन ट्वेंटी फाइव, थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन से फिफ्टी फोर कितने टाइम्स कट जाएगा, टू टाइम्स। तो सेंटर पे Magnetic Field कितना है one twenty five into two, यानी कि टू फिफ्टी माइक्रो टेस्ला। तो यहाँ हमारे पास एक ऑप्शन है टू फिफ्टी माइक्रो टेस्ला, तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर इस पीडीएफ के माध्यम से जो आसान क्वेश्चन जिनको हम पीडीएफ के माध्यम से मैं सॉल्व कर सकता था उनको मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। अगर ये आपको पसंद आया तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा। आगे भी हम ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे और हम क्वेश्चन बोर्ड में भी सॉल्व करेंगे और कुछ इस टाइप के आसान क्वेश्चन पीडीएफ से भी मैं शेयर करते रहूँगा। आप लोग अपनी तैयारी को बनाइए रखिए। Thank you, thank you so much.